नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गन्ने का जूस। गर्मियों में गन्ने का जूस न सिर्फ प्यास बुझाता है बलकि जिसके पीने से मिलते हैं जबरदस्ट फायदे, जो आपको कई बीमारियों से बचाने में मददगार होते हैं। इसमें मौजूद कई जरूरी पोशक तत्व पाये जाते हैं, जो शरीर को कई तरीके से लाप पहुचाने का काम करते हैं। यह शरीर को तरोताजा करने में मदद कर सकता है और इसलिए गन्ने का रस गर्मियों में सेहत के लिए सबसे अच्छा होता है। आईए जानते हैं गन्ने का रस किस प्रकार आपको शरीरिक लाप पहुचा सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राहुल और हर्बल दवलनिवस वे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक करके सबस्क्राइब जरूर करना और बेल आइकन पे क्लिक करें। क्योंकि मेरे आने वाले नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। आईए जानते हैं इसके सेवन के फाइदों के बारे में। हम दिन भर काम करके ठकते हैं। इस बजह से बॉड़ी में एनरजी कम होने लगती है, गन्ने का जूस बॉड़ी को हाइडरेट रखता है। इसलिए अगर आप एक गिलास हर रोज गन्ने का जूस सेवन करते हैं, तो इससे बॉड़ी को एनरजी भी मिलेगी और आप फिट भी रहेंगे। क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में कार्बो हाइडरेट होता है। कार्बो हाइडरेट से शरीर को दिन भर काम करने की उर्जा मिलती है, जो बॉड़ी को हाइडरेट रखता है। इसके लिए आप गन्ने का जूस पीना शुरू करें। अगर आपको पी लिया है, तो खास्तोर से डॉक्टर गन्ने का रस पीने की सलाह देते हैं। यह पीलिया बीमारी के लिए फायदेमंद माना जाता है। जब शरीर में बिलीरुबिन अधिक बढ़ जाता है। बिलीरुबिन लिवर में रेट ब्लड सेल्स के तूटने से बनता है। इसलिए पीलिया में गन्ने के जूस पीने से तुरंत आराम पाने में मदद होती है, कोशिश करें की गन्ने का रस्ता जाही पीए यहां आधा या एक घंटे बाद खराब होने लगता है गन्ने का जूस रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने का भी काम करता है इम्यून सिस्टम कमजोर होने से शरीर में कई बीमारिया हो सकती है ज्यादा तर बुखार किसी न किसी संक्रमन के कारण आते हैं गन्ने में हेपाटो प्रोटेक्टिव और एंटिक्सीडेंट गुन पाये जाते हैं जो वाइरल संक्रमन से बचाने के साथ साथ रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ाने में मदद कर सकता है गन्ने के रस का सेवन गले के दर्द के लिए भी किया जा सकता है जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उन्हें गन्ने का रस जरूर पीना चाहिए गन्ने का रस मीठा होता है जो वजन घटाने के लिए काफी फायदे मंद होता है इसमें डायटरी फाइबर होते है जो वजन घटाने में फायदे मंद होता है गन्ने का रस आपके पेट को साफ करने के साथ मेटाबॉलिज्म को भी बढ़ाता है जो उचित वजन को बनाए रखने के लिए आवश्यक है पाचन को ठीक बनाए रखने में सहायक है शरीर में कैल्शियम की कमी होने के कारण हड्डियों और दातों समबंधी समस्याएं कम हो जाती है इसलिए गन्ने का रखने का नियमित रूप से सेवन करने से हमारे शरीर में कैल्शियम का उचित स्थर बना रहता है जो हमारी हड्डियों और दातों की मजबूती के लिए फायदे मंद है गन्ना चबाने से भी दात मजबूत होते हैं बढ़ते बच्चों के शारिरिक वमानसिक विकास के लिए गर्मी के मौसम में गन्ने के रस का सेवन अच्छा होता है गन्ने के रस को नाखूनों पर लगाने से नाखून भी मजबूत और चमकदार बनते हैं आईए जानते हैं गन्ने का रस के नुक्सान के बारे में प्रगी के संपर्क में आने से गन्ने के रस के फाइदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। ध्यान रखे गन्ने का रस किसी भी समस्या का डॉक्तरी उपचार नहीं है, बल्कि यह समस्या से उनके लक्षनों को कुछ हद तक कम करने में मदद करता है। इस वीडियो से जुड़ी किसी भी जानकारी को अपने उपर। अजमाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो कृप्या लाइक करके और सब्सक्राइब जरूर करे। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, तो कृप्या नीचे दिये गए कमेंट में बताए। फिर मिलेंगे नए आयुरवेदिक फायदे के साथ तब तक के लिए स्वस्त खाए और अपने सेहत का ख्याल रखे। धन्यवाद